अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप सब? ठीक है। सबसे पहले आप सबको मेरी तरफ से ईद की बहुत मुबारकबाद और आपकी ईद बहुत अच्छी गुज़र रही होगी, गुज़री होगी। तो नाज़रीन, बात ऐसे है कि मेरी ईद अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी गुज़री, बच्चों के साथ, वालिद साहब के साथ, अहबाब के साथ, अज़ीज़ अकारिब के साथ और मुख्तलिफ़ जो अहबाब ने दुनिया भर से टेलीविज़न मतलब वो फेसबुक के ज़रिए, सोशल मीडिया के ज़रिए ईद के पैगामात भेजे, तो मैं उन सब का यहाँ पे फ़र्दन फ़र्दन शुक्रिया अदा करता हूँ, उनको खैर मुबारक कहता हूँ, उनके लिए दुआ गो हूँ और उनके लिए बहुत सी नेक ख्वाहिशात और नेक तमन्नाओं का इजहार करता हूँ। नाज़रीन, जैसा आपको पता है कि Ramzan Ul Mubarak में प्रोग्राम्स यकम Ramzan Ul Mubarak से शुरू किए मैंने करने, तो मुख्तलिफ़ शख्सियात पर किए, मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पर किए, जो नात से ही वाबस्ता मतलब वो उन मौज़ूआत का ताल्लुक़ था, जिनको आप लोगों ने बहुत पसंद किया, यानी मेरे Arsalan Ahmed Arsal official YouTube channel पर, और उसका इतना अच्छा आपने फीडबैक फीडबैक दिया कमेंट्स की शक्ल में और मुख्तलिफ़ सूरतों में, तो मैं उस पर आपका तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने उन प्रोग्राम्स को इतना पसंद किया, उन पर इतनी अच्छी राय दी और उसको इतना सराहा। तो उसके बाद मैंने थोड़ा सोचा कि ईद का एक प्रोग्राम थोड़ा मुनफरिद होना चाहिए, चूँकि ईद है तो ईद का प्रोग्राम ईद से ही आ, उसका सारा होना चाहिए। तो फिर ईद का प्रोग्राम जो कल उसका पार्ट वन मेरे official YouTube channel Arsalan Ahmed Arsal पर अपलोड हुआ और आज दो बजे रिलीज़ हुआ पार्ट टू उसका, तो उसका फ़ीडबैक भी अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा आ रहा है और उसकी अच्छी आ, वो सारी आ रही है, यानी लोग उसके बारे में अच्छी राय दे रहे हैं कि आपने एक बड़े सुलझे हुए अंदाज़ में और यानी एक उसमें रहते हुए एक अच्छा मज़ा जो है वो अपने प्रोग्राम के ज़रिए उसको दिखाया। तो अल्हम्दुलिल्लाह यही कोशिश है कि मैं मुख्तलिफ़ हवालों से काम करूँ, मुख्तलिफ़ जहतों पे काम करूँ, लेकिन थोड़ा सा उसमें जो हमारी एक संजीदगी का अंसर है और जो एक वो बहरहाल कायम रहे, तो अल्हम्दुलिल्लाह उसको आपके अच्छा फीडबैक आ रहा है उन प्रोग्राम्स के हवाले से भी, जो सैयद सलमान गिलानी साहब के साथ ईद का प्रोग्राम किया, उसके दो पार्ट जिसका मैंने बताया अपलोड हुए। तो अब नाज़रीन ये है कि ईद का दूसरा दिन भी गुज़र गया अल्हम्दुलिल्लाह और बहुत अच्छा गुज़रा। तो अभी मुझे कहीं जाना है ईद के हवाले से, तो उसी की तैयारियों में था, लेकिन मैंने कहा कि चले आपसे थोड़ी बात हो जाए कि अभी फ़र्दर आगे क्या है। अभी ना ऐसा है कि जो ईद के कुछ प्रोग्राम्स, रमज़ान शरीफ के प्रोग्राम्स मैंने शेड्यूल किए थे, उनमें से कुछ रह गए अभी पहले, वो अब ईद के साथ ही मुझे ऑन एयर उस पर यानी उनको सोशल यूट्यूब पर अपने जो मेरे प्रोग्राम्स रमज़ान के किए उनमें से कुछ प्लान है, लेकिन वो चूँकि टाइम और वो सारा उसको देखना, तो वो अब वो कुछ रह गए थे, वो अब इंशाल्लाह वो करने हैं। उसके बाद फिर बहुत से नए सिलसिले शुरू कर रहा हूँ और बहुत सी नई चीज़ें देख के देख रहा हूँ उस पर कैसा करना चाहिए, पूरा प्लान उसका सारा पेपर वर्क और सारा इंशाल्लाह उसको मैं कर रहा हूँ। तो बहुत जल्द इंशाल्लाह आप उसको देख सकेंगे कि किस नए तरीके से। और अभी कंटिन्यू मैं जो रमज़ान शरीफ के प्रोग्राम शेड्यूल थे उनमें वो इंशाल्लाह अभी फौरी तौर पर एक आधे दिन में ही शुरू कर रहा हूँ दोबारा Arsalan Ahmed Arsal official YouTube channel पर। और उसके बाद फिर साथ साथ और भी कुछ प्रोग्राम्स, कुछ और चीज़ें जो मैं वक्त के साथ साथ आपको बताता जाऊंगा कि क्या चल रहा है और क्या होने जा रहा है। तो इंशाल्लाह वो देखेंगे तो ज़रूर महज़ूज़ होंगे कि मुख्तलिफ़ हवालों से, मुख्तलिफ़ नौइयत से काम हो रहा है और उसका इंशाल्लाह एक अच्छा जा रहा है। तो <clears throat> Eid का दिन है, ख़ुशी का दिन है, तो मैंने सोचा कि इस खुशी के दिन पर आपको एक बहरहाल एक अच्छी और ख़ुशी की ख़बर जो है वो ज़रूर आपसे शेयर की जाए कि अब प्रोग्राम्स चलते रहेंगे। मैं अपने ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर आपको मुसलसल नज़र आता रहूँगा किसी ना किसी शक्ल में, किसी ना किसी इवेंट पे और किसी न किसी के साथ, कभी अकेला कभी किसी के साथ इंटरव्यू की शक्ल में या किसी भी हवाले से। तो इंशाल्लाह आप मेरे जो ऑफिशियल यूट्यूब चैनल है Arsalan Ahmed Arsal, उसको ज़रूर सब्सक्राइब करें, शेयर करें, उसको उसका यानी उसके नोटिफिकेशन आपको मिलें ताकि आप उनके बारे में कमेंट्स की शक्ल में एक अच्छी राय दें, ताकि एक अच्छा लिटरेचर, एक अच्छी जो नातिया लिटरेचर और दीगर हवालों से वो काम हो सके और अच्छी क्रिएशंस जो हैं वो सामने आ सकें। तो आप सब मुझे अपनी दुआओं में याद रखें, अपना फीडबैक दें, अपनी आरा का इजहार करें। तो मैं इंशाअल्लाह एक आधे दिन में ही दोबारा अपने Official YouTube Channel पर जो Arsalan Ahmed Arsal के नाम से है और जो मेरा ये सारा सोशल मीडिया का जो पैगाम है वो मेरे फेसबुक पेज से, इंस्टा से और इवन टिकटॉक से भी अब ये सारा कुछ जो है वो मेरे अकाउंट से जारी है कि ज़ाहिर है मैं चाहता हूँ कि जहाँ और इतना कुछ मुख्तलिफ़ हवालों से वहाँ पे दिखाया जाता है या देखा जाता है तो जो काम हो रहा है इसको भी फिर एक बुलंद सतह पे जाके करना चाहिए, हर हवाले से उसको देखना चाहिए। तो अब मेरे सारे जो सोशल मीडिया लिंक्स हैं वो मेरी यूट्यूब के सारी वीडियोस के नीचे मेरी जो ऑफिशियल टीम है वो सारा उसको दे रही है, आप वहाँ से भी देख सकते हैं, सर्च भी कर सकते हैं और वो सारा आप उसको देखें और अपनी आरा का इजहार करें। इंशाअल्लाह एक आधे दिन में ही जो रमज़ान के प्रोग्राम्स मेरे रह गए हैं उनसे दोबारा उसको कंटिन्यू करेंगे, तो फिर इंशाअल्लाह उसके बाद फर्दर सारी प्रोग्राम्स और डिटेल मैं आपसे शेयर करता जाऊँगा। तो ईद की खुशियों में मुझे याद रखें अपनी दुआओं में, और मैं आप सबके लिए बहुत दुआ गो हूँ। तो इसके साथ ही मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।